जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका BA Semester Wala में। दोस्तों आज हम लोग कवर करने वाले हैं ddu यूनिवर्सिटी में माइनर cocurricular आपका बैक एग्जाम का ये पेपर है, ठीक है। पेपर का नाम है communication skills and personality development, ठीक है। जिनका भी बैक लगा था उनका एग्जाम हुआ है। पेपर कोड है PSY 100, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं। आज हम लोग इसका आंसर की देखेंगे, ठीक है। आंसर की देखेंगे। इसमें आपके टोटल 50 प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। 50 प्रश्न पूछे गए थे, डेढ़ घंटे का समय दिया गया था आपको। इसमें ये अधिकतम आपके 100 नंबर का था, ठीक है। यानी जो एक क्वेश्चन है ये 2 नंबर का था, ठीक है। चले इसमें आप लोग आंसर की मिला लेंगे और ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस क्वेश्चन पेपर को व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों को ज़रूर सेंड कर देंगे ताकि वो भी अपना आंसर की मिला लें। 50 में से कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट कर देंगे, ठीक है। चलें, इसमें पहला प्रश्न पूछा गया था, हम काम करने में विलंब क्यों करते हैं? हम काम करने में विलंब इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे पास अपर्याप्त संसाधन होते हैं और हम लोग सोचते हैं कि मैं कहाँ से शुरू करूँ, इसकी भी समस्या होती है और असफल होने का भी डर होता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट था पहले का। चलिए दूसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, डिजिटल नागरिकता क्या है? तो जो डिजिटल नागरिकता है वह पहचान है जिसे कोई व्यक्ति ऑनलाइन व्यक्त करता है, ठीक है। पहला ऑप्शन आपका राइट है दूसरे का। प्रश्न नंबर तीसरा आपका इसमें पूछा गया था, जब हम अपने समय का सदुपयोग करना जानते हैं तो हम और कर सकते हैं। तो जब हम अपने समय का सदुपयोग करना जानते हैं तो हम तनाव को कम कर सकते हैं और अपने जो काम है, हमारा जो काम है उसकी उत्पादकता बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तीसरे का बी ऑप्शन आपका राइट था। चलें इसमें अगला प्रश्न देखेंगे। चौथा प्रश्न है, यदि आप इस प्रश्न पत्र को 2025, 26, 27, 28 जब भी देख रहे होंगे आपके लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी, क्योंकि जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में cocurricular कोर्स का पेपर होता है उसमें लगभग लगभग आपके 10 से 15 प्रश्न ऐसे होते हैं जो हर साल रिपीटेड होते हैं, हर साल रिपीट होते हैं, ठीक है। और जो बच्चे क्लास किए होंगे, ठीक है, वो भी उनको भी पता होगा कि कई प्रश्न इसमें आए हैं, ठीक है। चलें इसमें चौथा प्रश्न पूछा गया था, किस शब्द का अर्थ कम महत्वपूर्ण कार्यों पर अपना समय बर्बाद करके किसी कार्य को करने में देरी करना है, तो वह विलंब या फिर टालना कहलाता है। पहला ऑप्शन आपका राइट है चौथे का। चलिए पांचवा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, ईमेल में ऑल कैप्स का उपयोग करने का अर्थ है। तो ऑल कैप्स का अर्थ होता है जैसे अंडरलाइन कर देते हैं, जैसे हम लोग किसी, मान लीजिए यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, ईमेल लिखा है, तो आप लोग अपने बुक्स में भी ईमेल को इस तरह से क्या करते हैं, उसे कलर कर देते हैं, ठीक उसी तरह से इसमें भी होता है। तो इसका अर्थ होता है आप चिल्ला रहे हैं, ठीक है। सी ऑप्शन आपका राइट है पांचवे का।
चलिए, आप लोग बुक्स पढ़ते होंगे, बुक्स में भी किसी जो मेन टॉपिक होता है उसे आप इस तरह से हाईलाइट कर देते होंगे, ठीक है, उसी को वो कह रहा है। प्रश्न नंबर छठा आपका पूछा गया था, सफलता पाने के लिए लक्ष्य महत्वपूर्ण है, एक लक्ष्य क्या है? तो यह कुछ आप हासिल करना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखा है something you want to achieve, ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है छठे का। प्रश्न नंबर सात आपका इसमें पूछा गया था, देखें सात नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा आत्मविश्वासी व्यक्ति का गुण है? तो देखें जो प्रतिबद्धता है यह आत्मविश्वासी व्यक्ति का गुण होता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आठ आपका पूछा गया था, समय प्रबंधन रणनीतियों में शामिल है। समय प्रबंधन रणनीतियों में निगरानी और योजना और आपका लक्ष्य भी इसमें निर्धारण होता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है आठवें का। प्रश्न नंबर नौ आपका इसमें पूछा गया था, इंटरनेट के माध्यम से गैजेट्स की सुरक्षित एवं सॉरी इंटरनेट के माध्यम से जो गैजेट्स हैं उसकी सुरक्षित खरीद एवं बिक्री है, यह क्या है? तो यह डिजिटल वाणिज्य है, ठीक है, डिजिटल कॉमर्स बोलते हैं। बी ऑप्शन आपका राइट है नवे का, ठीक है, बी ऑप्शन। चलें प्रश्न नंबर दस आपका इसमें पूछा गया था, संचार बाधाएं हमारे सामाजिक संबंधों को और हमारे जो मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य हैं इसको प्रभावित करती हैं संचार बाधाएं, कम्युनिकेशन बैरियर्स, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है, ए और बी दोनों। प्रश्न नंबर ग्यारह आपका इसमें पूछा गया था, किसे गैर मौखिक संचार यानी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो जो आपका बॉडी लैंग्वेज है, देह भाषा इसे बोलते हैं हिंदी में, इसे आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है बॉडी लैंग्वेज को, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है ग्यारहवीं का। प्रश्न नंबर बारह आपका पूछा गया था, समय प्रबंधन कौशल में शामिल है। समय प्रबंधन कौशल में कार्य की प्राथमिकता तय करना शामिल है, ये ऑप्शन आपका राइट है बारह का। प्रश्न नंबर तेरह आपका इसमें पूछा गया था, व्यक्तिगत विकास गतिविधियों में वे गतिविधियां शामिल हैं जो जागरूकता और पहचान बढ़ाएं, योग्यताएं और क्षमता विकसित करें, मानव पूंजी का निर्माण करें। डी ऑप्शन आपका राइट है, उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर चौदह आपका पूछा गया था, स्कूल के घंटों के दौरान या फिर आप मीटिंग के दौरान सही फ़ोन रिंगर सेटिंग है, ठीक है, यदि आप मीटिंग में हैं या फिर स्कूल में घंटों के दौरान है तो आप अपने फ़ोन को कैसे रखेंगे, कंपन करके रखेंगे या फिर बंद करके रखेंगे या वॉल्यूम को कम कर देंगे। वॉल्यूम कम करेंगे तो या तो सुनाई नहीं देगा या तो सुनाई देगा, ठीक है, लेकिन सुनाई देता है।
इसमें आपका देखिए बी ऑप्शन आपका राइट है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। वाइब्रेट कर दीजिए या फिर ऑफ कर दीजिए, ठीक है। अगर स्कूल में बच्चों के लिए पूछता कि स्कूल में जो बच्चे मोबाइल का यूज़ करते हैं तो बच्चे मोबाइल को किस तरह से रख सकते हैं, तो विशिष्ट रिंगटोन, ठीक है, अगर पूछा रहता बच्चों तब यहाँ पर आपका सी ऑप्शन होता, लेकिन आपका यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर पंद्रह आपका इसमें पूछा गया है, इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन है, ठीक है, इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन है, कम या फिर बंद करके, कंपन या फिर बंद करके। मैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पर श्योर हूँ कि आपका बी ऑप्शन ही राइट है, बाकी यूनिवर्सिटी के ऊपर है आपका, देखिए ऑप्शन नंबर ए मानती है या फिर बी मानती है। प्रश्न नंबर पंद्रह आपका पूछा है, जहाँ सूचना या संदेश एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाया जाता है तो इसे कहते हैं। जब सूचना को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाया जाता है तो इसे इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन बोलते हैं, पारस्परिक संप्रेषण। बी ऑप्शन आपका राइट है पंद्रह का। चलिए सोलह नंबर प्रश्न आपका पूछा गया है, आत्मविश्वास निर्माण में शामिल है। आत्मविश्वास निर्माण में जीवन में यथार्थवादी लक्ष्य निर्धारण करें, उन लोगों से बात करें जो आश्वस्त हैं अपने लक्ष्य को लेकर के, ठीक है, हमेशा सकारात्मक सोचें, ये सभी। डी ऑप्शन आपका राइट है सोलह का। प्रश्न नंबर सत्रह है, संचार की सामान्य श्रेणियां हैं, जो कम्युनिकेशन है इसकी सामान्य श्रेणियां कौन-कौन सी हैं? तो देखें यहाँ पर भाषण लेखन है, मुद्रण है, प्रिंटिंग है, स्पीच राइटिंग है, ठीक है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन है, ठीक है, यानी इलेक्ट्रॉनिक संचार है। मुद्रण समझ रहे हैं आप, प्रिंटिंग जैसे मैगजीन छपता है, न्यूज़पेपर है, बुक्स है, ये सभी भी आपकी कम्युनिकेशन के ही भाग हैं, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है सत्रह का। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन लिखित संचार का उदाहरण है, यानी रिटर्न कम्युनिकेशन, ठीक है, रिटर्न कम्युनिकेशन का उदाहरण कौन सा है? ए टेक्स्ट मैसेज, टेक्स्ट संदेश, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है अट्ठारह का। चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा है, एटीट्यूड क्या है, ठीक है, अभिवृत्ति क्या है, एटीट्यूड क्या है? तो एटीट्यूड किसी चीज़ को देखने का तरीका होता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है उन्नीस का। प्रश्न नंबर बीस आपका इसमें पूछा गया था, आत्मसम्मान का अर्थ है। आत्मसम्मान का अर्थ होता है किसी व्यक्ति का अपने बारे में मूल्य निर्णय, ठीक है, value judgement of a person about himself. B option आपका राइट है प्रश्न नंबर बीस का। प्रश्न नंबर इक्कीस आपका इसमें पूछा गया था, व्यक्तित्व की अवधारणा के अंतर्गत निम्न में से निम्न में से किसे शामिल नहीं किया जा सकता है, यानी जो पर्सनालिटी की अवधारणा है इसके अंतर्गत किसको शामिल नहीं किया जा सकता है। तो साथियों जो यहाँ पर आपका दिया गया है, यहाँ पर डी ऑप्शन है, जिस तरह से एक व्यक्ति यात्रा करता है इसको शामिल नहीं किया जा सकता है, डी ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर इक्कीस का।
प्रश्न नंबर बाईस आपका यहाँ पर पूछा गया था, एक व्यक्ति के रूप में आप क्या हैं इसकी विवेचना है। तो एक व्यक्ति के रूप में आप क्या हैं, सेल्फ कंट्रोल, ठीक है, आत्मनियंत्रण। ये ऑप्शन आपका राइट है बाईस का। प्रश्न नंबर तेईस आपका पूछा गया था, एक व्यक्ति का व्यक्तित्व निर्धारित होता है, यानी जो एक पर्सन है इसकी पर्सनालिटी निर्धारित होती है जैविक कारकों के द्वारा, पारिवारिक कारकों के द्वारा और सांस्कृतिक कारकों के द्वारा भी, ठीक है। डी ऑप्शन आपका राइट है तेईस का, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर चौबीस आपका इसमें पूछा गया है, किसी व्यक्ति की प्रदर्शन संबंधी अपेक्षाएं और क्षमताओं का आत्म मूल्यांकन है, यह क्या है? तो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, आत्मविश्वास होता है। ए ऑप्शन आपका राइट है चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस आपका इसमें पूछा गया था, किसी व्यक्ति का, ठीक है, कोई पर्सन है उसकी पर्सनालिटी उसके निम्नलिखित गुणों का योग होता है। तो यह आपका आ, क्रियाएं हैं, ठीक है, एक्शंस हैं, उसके थाट्स कैसे हैं, स्वयं के प्रति एवं अन्य लोगों के प्रति सामाजिक अभिवृत्तियां हैं, ठीक है। उपयुक्त सभी हो जाएगा। डी ऑप्शन राइट है आपका पच्चीस का। प्रश्न नंबर छब्बीस आपका पूछा गया था दोस्तों, यह कथन, यह स्टेटमेंट है, मैं अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगने जा रहा हूँ, इसका उदाहरण है। ये प्रश्न, कई प्रश्न इसमें है जो मैंने क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराए थे, मॉडल पेपर दिए थे, उन सभी में ये सारे प्रश्न थे साथियों, ठीक है। तो इसका उदाहरण है कि ये एक गुड बिहेवियर है, अच्छा व्यवहार है। ये ऑप्शन आपका राइट है छब्बीस का। चलिए प्रश्न नंबर सत्ताईस आपका पूछा गया था, वाले लोग कई नई चीज़ें आजमाने से डर जाते हैं, डर सकते हैं। तो जो लो सेल्फ कॉन्फिडेंस जिसके अंदर होता है, निम्न आत्मविश्वास जिसके अंदर होगा, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, नई चीज़ें आजमाने से डर सकते हैं। तो बी ऑप्शन आपका राइट है। चले प्रश्न नंबर आपका अट्ठाईस इसमें पूछा गया था, कार्यों को प्राथमिकता से करने के लिए प्रयुक्त सामान्य रणनीति क्या है? तो प्रयुक्त सामान्य रणनीति होती है कि एक कार्यसूची। डी ऑप्शन आपका राइट है अट्ठाईस का। प्रश्न नंबर उनतीस आपका पूछा गया था, काम करते समय नियमित ब्रेक लेना क्यों जरूरी है? तो काम करते समय नियमित ब्रेक इसलिए लेना चाहिए क्योंकि यह थकान को कम करता है, ठीक है, और ध्यान केंद्रित करने में सुधार करने के लिए भी होता है, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट है। देखिए कम्युनिकेशन स्किल्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, इसको जब आप डीपली पढ़ेंगे ना तो अपने आप उत्तर इसका मिलता चला जाएगा, ठीक है। चले संप्रेषण यानी कम्युनिकेशन की सफलता निर्भर करती है। तो जो संप्रेषण है, कम्युनिकेशन, ये आपकी वाचिक कौशलों पर, ओरल स्किल्स पर और राइटिंग स्किल्स पर, ठीक है, दोनों पर होता है। तो डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, ए और बी दोनों।
प्रश्न नंबर इकतीस है, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम प्रकार हैं। तो ये आपका देखिए यहाँ पर यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ये सभी आपके मास संचार का उदाहरण है। ये ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, ये सोशल मीडिया ऐप हैं सारे। चले प्रश्न नंबर आपका बत्तीस है, रेडियो एक विधि है। रेडियो किस प्रकार का संप्रेषण है, रेडियो किस प्रकार का कम्युनिकेशन करता है पूछा गया है। तो ये एक वाचिक संचार है, ठीक है, ओरल कम्युनिकेशन है। ये ऑप्शन आपका राइट है बत्तीस का, ठीक है, ए ऑप्शन। चलिए प्रश्न नंबर तैंतीस आपका पूछा गया है, मुखाभिव्यक्ति एक प्रकार है। तो मुखाभिव्यक्ति जो है एक अवाचिक संचार है, ठीक है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन बोलते हैं इसे। ए ऑप्शन आपका राइट है तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस आपका पूछा गया था, एक औपचारिक संचार के दौरान नकारात्मक प्रकार की देह भाषा में शामिल है। During a formal communication the negative type of body language include. तो ये होता है आपका अवॉइडिंग आई कांटेक्ट, ठीक है, नेत्र संपर्क से बचना। ये ऑप्शन आपका करेक्ट है चौंतीस का। प्रश्न नंबर आपका पैंतीस पूछा गया था इसमें, लक्ष्य निर्धारण किस प्रकार व्यक्तिगत विकास में योगदान दे सकता है, यानी पर्सनल डेवलपमेंट में, ठीक है, लक्ष्य निर्धारण किस प्रकार योगदान देता है। तो यह आत्म विकास और कौशल विकास को बढ़ावा दे करके, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है पैंतीस का। प्रश्न नंबर छत्तीस आपका इसमें पूछा गया भैया, लक्ष्य निर्धारण कैसे मदद कर सकता है समय प्रबंधन में। यहाँ पर आपको ऐसे पढ़ना चाहिए था प्रश्न को, समय प्रबंधन में जो समय प्रबंधन है यह किस प्रकार हमारे लक्ष्य निर्धारण में मदद कर सकता है, इस तरह से, ठीक है। तो कार्यों और गतिविधियों को प्राथमिकता दे करके डी ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर छत्तीस का। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है, सैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, एक विशिष्ट लक्ष्य क्या दर्शाता है। तो एक विशिष्ट लक्ष्य जो होता है स्पष्ट रूप से परिभाषित परिणाम वाला लक्ष्य होता है। बी ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर सैंतीस का। प्रश्न नंबर थर्टी एट पूछा गया है, किस प्रकार का लक्ष्य निर्धारण सर्वाधिक प्रभावी है। स्मार्ट लक्ष्य, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतालीस आपका पूछा गया है, प्रश्न नंबर उनतालीस है, व्यक्ति के सभी विशिष्ट लक्षण और समायोजन पैटर्न को कहा जाता है। तो इसको व्यक्तित्व कहा जाता है, पर्सनालिटी बोला जाता है, ठीक है। जो पर्सन है, ठीक है, कोई व्यक्ति है, उसकी सभी विशिष्ट लक्षणों और समायोजन पैटर्न को पर्सनालिटी बोला जाता है, व्यक्तित्व। ये ऑप्शन आपका करेक्ट है उनतालीस का। चलिए चालीस नंबर प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, संचार की शारीरिक भाषा में मुख्य नकारात्मक प्रकार है, यानी कम्युनिकेशन की बॉडी लैंग्वेज में मुख्य नकारात्मक या निगेटिविटी का प्रकार है। तो यह आंखों के संपर्क से बचना, ये ऑप्शन आपका राइट है चालीस का।
प्रश्न नंबर इकतालीस आपको पूछा गया, फोर्टी वन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से मन की कौन सी संरचना आनंद सिद्धांत के अनुसार निर्देशित होती है? तो यह इड, ठीक है, इदम बोलते हैं, ये ऑप्शन आपका राइट है इकतालीस का। प्रश्न नंबर बयालीस आपका पूछा गया है, फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा बहिर्मुखी व्यक्तित्व की विशेषता है? ठीक है, एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटी की कौन सी विशेषता नहीं है? ठीक है, सॉरी यहाँ पर नहीं है पूछा, एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटी की कौन सी विशेषता नहीं है। तो देखिए ये सामाजिक होते हैं बहिर्मुखी वाले व्यक्ति, नेतृत्व शक्ति भी होती है, ये आक्रामक स्वभाव के भी होते हैं, लेकिन दीवा स्वप्न देखने वाला नहीं होता है, डे ड्रीमर नहीं होता है। तो डी ऑप्शन आपका राइट है बयालीस का। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री पूछा गया, तिरालीस नंबर, लोगों, वस्तुओं एवं मुद्दों के बारे में आपकी कुछ अभिवृत्तियां और मत होते हैं। ठीक है, आपकी अभिवृत्तियों में परिवर्तन होने की संभावना अधिक है जब, जब वे कमजोर एवं कम निश्चित हों। बी ऑप्शन आपका राइट है तिरालीस का। प्रश्न नंबर फोर्टी फोर है, जब आप एक प्राधिकारी व्यक्ति को उसके व्यक्तिगत मोबाइल नंबर पर पहली बार कॉल कर रहे हों तो सबसे पहले हमें अपना परिचय देना चाहिए। ठीक है, बहुत ही आसान प्रश्न था, इसको भी मैंने सॉल्व कराया था। बी ऑप्शन आपका राइट है चौवालीस का। प्रश्न नंबर पैंतालीस आपका पूछा गया है, जब आप एक नौकरी के लिए साक्षात्कार, यानी जब आप नौकरी के लिए जा रहे हैं, नौकरी के लिए इंटरव्यू का सामना कर रहे हैं, ठीक है, तो प्रश्नों का उत्तर देते समय आपकी आवाज़ की जो तीव्रता है नम्र एवं मध्यम स्वर की तीव्र होनी चाहिए। ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है पैंतालीस का। प्रश्न नंबर छियालीस आपका पूछा गया था, जोहारी खिड़की इससे संबंधित नहीं है, तो आत्म प्रभावकारिता से संबंधित नहीं है। ठीक है, जोहारी खिड़की आत्म प्रकटीकरण, आत्म जागरूकता और संबंध की गुणवत्ता से संबंधित होते हैं। ठीक है, आत्म प्रभावकारिता से नहीं। डी ऑप्शन आपका राइट है छियालीस का। प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन संबंध बनाए रखने से संबंधित नहीं है? परिहार या फिर टाल मटोल। ठीक है, किसी से संबंध बनाए रखने से संबंधित नहीं है। सी ऑप्शन आपका राइट है सैंतालीस का। अब प्रश्न नंबर अड़तालीस आपका पूछा गया था, फोर्टी एट नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन अंतर्व्यक्तित्व संबंध में अंतरंगता की एक विभा नहीं है? कौन नहीं है भैया? तो अंतर्द्वंद, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं। ये ऑप्शन आपका राइट है अड़तालीस का। अब प्रश्न नंबर उनचास देखेंगे आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन प्रभावी संप्रेषण हेतु महत्वपूर्ण नहीं है? ठीक है, यानी जो आपका इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए कौन सा महत्वपूर्ण नहीं है, तो परानुभूति, ठीक है, एम्पैथी एक होता है सिंपैथी, एक होता है एम्पैथी, तो एम्पैथी नहीं होता है। ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर पचास है, ये लास्ट प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन आत्मविश्वास बढ़ाने हेतु एक सही तरीका नहीं है? ठीक है, निगेटिव प्रश्न है तो अन्य से अपनी तुलना नहीं करना चाहिए, कोई भी व्यक्ति हो हमें किसी से अपनी तुलना नहीं करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, चैनल पर आप नए हैं या फिर पुराने हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें, ताकि आप किसी भी सेमेस्टर में आप पढ़ रहे हों अगले सेमेस्टर में आप हमारे साथ शानदार तैयारी करेंगे। फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर की तैयारी चल रही है, तो आप लोग सब्सक्राइब करके, ठीक है, पढ़ने की पढ़ सकते हैं आप हमारे साथ। जल्दी मिलते हैं आपके नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।